Hello guys, Radhe Radhe, most welcome. तो कैसे हो गाइस, ज़रूर बताना कमेंट करके। तो आज मैं एक न्यू वीडियो लेकर आई हूँ और न्यू वीडियो लाई हूँ पूजा पाठ से रिलेटिव प्लांटों की। तो पूजा पाठ में तो मतलब बहुत काम में आते हैं प्लांट, और जब भी हमारे यहाँ कोई पूजा होती है तो प्लांटों की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। तो ये है तुलसी जो कि छोटे से डब्बे में लगा रखी है, काफ़ी काफ़ी अच्छी हो रही है छोटे से डिब्बे में फिर भी। और ये है एक केले का पौधा जो कि मतलब बेबी है, अभी ज़्यादा बड़ा नहीं है। और घर में जो हम प्लांट लगाते हैं, केले का जो पौधा लगाते हैं, वो हमेशा बेबी साइज बेबी प्लांट ही लगाना चाहिए। ज़्यादा बिग साइज़ का प्लांट नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि बिग साइज़ का जो प्लांट रहता है केले का, जब उस पर केले आने लगते हैं तब हमें घर में नहीं रखना चाहिए, उसे हटा देना चाहिए, दूसरी जगह लगा देना चाहिए। और हमें हमेशा घर में बेबी प्लांट ही रखना चाहिए केले का, लेकिन रखना ज़रूर चाहिए। और जब हम बृहस्पति का व्रत करते हैं विष्णु भगवान का, तो हमें मॉर्निंग में पूजा करनी रहती है, तो इसीलिए हमें दूसरे मंदिर वगैरह या कहीं पार्क वगैरह में जाके करना पड़ता है। खासकर जो लोग शहर में रहते हैं उनको थोड़ा दिक्कत होती है, तो इसीलिए आप अपने घर में प्लांट ज़रूर लगाएं केले का, लेकिन छोटे साइज़ का लगाएं। जब वो बड़ा हो जाए तब उसे हटा दें वहाँ से, और उसकी जड़ से खुद ही बेबी प्लांट आ जाते हैं। एक बार लगा दोगे फिर दोबारा लगाने की ज़रूरत नहीं है, अपने से ही जड़ में से निकलते रहते हैं। चाहे तो ऊपर से इसे काट दें, जब बड़ा हो जाए तो छांट दें, मतलब कटिंग कर दें, और चाहे तो इसे दूसरी जगह लगा दें, लेकिन ज़्यादा बड़ा प्लांट घर में नहीं लगाते हैं। और जो छोटा प्लांट रह, रहता है उसका कोई दोष नहीं होता, उसको लगा लेते हैं घर में। जो एकदम बेबी प्लांट रहता है उसको लगा लेते हैं। तो आप भी अपने घर में ज़रूर लगाइए। और पूजा पाठ से रिलेटेड प्लांट तो घर में होने ही चाहिए। तो ये दूसरा आ गया है उसका बेल पत्र का प्लांट, जो कि भोले बाबा का प्रिय प्लांट है ये। और इसके जो पत्ते हैं, जो तीन तीन पत्ते वाली रूट दिख रही हैं, ये मतलब तीन टहनी दिख रही हैं, ये हम भोले बाबा को चढ़ाते हैं। और कई बार हमें क्या होता है कि हमें ख़रीदने पे भी बेलपत्र नहीं मिलता, और ख़ासकर शहर में नहीं मिलता है। गांव में तो खेत वगैरह में पेड़ काफ़ी रहते हैं। तो छोटे से भोले बाबा भी रख रखे हैं नीचे, तो मतलब आप चाहो तो मंदिर में भी चढ़ा सकते हो, चाहें तो जैसे हमने रख रखे हैं आप उस तरह से भी रख सकते हैं। लेकिन आप भी अपने घर में पूजा पाठ से रिलेटिव प्लांट ज़रूर लगाएं। और ये थोड़ा देर में ग्रो करता है, मतलब जल्दी ग्रो नहीं करता है जो बेल का पेड़ रहता है, लेकिन आरा, आराम से गमले में भी कर जाता है। देखो आप खुद ही देख सकते हैं, काफ़ी हरा भरा दिख रहा है, काफ़ी अच्छा दिख रहा है। और जो मिट्टी में रहता है, अगर किसी के यहाँ खाली जगह पड़ी है तो मिट्टी में लगा दें, क्योंकि आजकल शहर में तो मुश्किल है खाली जगह मिलना, तो इसीलिए लोग गमले में लगाते हैं। तो आप लोग भी अपने गार्डन की शान को बढ़ाइए और ये पूजा पाठ से रिलेटिव प्लांट ज़रूर लगाना। बेल का, केले का, तुलसी का, समी का, ये सब शुभ प्लांट होते हैं, ज़रूर लगाएं। तो अब हम कहीं मान लो मंदिर जाना है या कहीं जाना है तो ढूँढने से भी नहीं मिलता तो दिक्कत होती है। इससे तो अच्छा हम घर में ही लगा लें और इसकी केयर की भी ज़रूरत नहीं है, खासकर कुछ भी एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत नहीं है। मिट्टी में लगा दो और पानी डालते रहो मतलब टाइम टाइम पे, और थोड़ा कंपोस्ट वाली मिट्टी में ही लगाना चाहिए, कंपोस्ट मिक्स करके तो अच्छे से ग्रो कर जाता है। आप देख सकते हो ज़्यादा नमी वाली मिट्टी नहीं है, हल्की सफ़ेद हो रही है, मतलब सूख रही है मिट्टी, फिर भी अच्छा हेल्दी प्लांट है। हम हफ्ते में दो तीन तीन बार चार बार पानी डालते हैं। अगर गर्मी रहती है तो रोज़ाना भी डल जाता है पानी, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन ओवर वाटरिंग से बचाना चाहिए। ओवर वाटरिंग कोई भी मतलब ओवर ज़्यादा ही पानी डालना हर प्लांट को नुकसान देता है, हर प्लांट के लिए नुकसानदायक होता है। तो आज का वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करना, न्यू है तो सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।